नमस्कार दोस्तों, आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो एक तरफ तो मुझे बहुत ज्यादा दुख है इस बात का कि हमारे indian army में एक कैप्टन थे जिन्होंने Fake Encounter करके तीन सिविलियंस की हत्या कर दी जम्मू कश्मीर के अंदर। मुझे बहुत ज्यादा दुख है इस बात को लेकर। और ये आप देखोगे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, गवर्नमेंट सेक्टर हो, मिलिट्री में अगर आप देखेंगे, कुछ चुनिंदा ऐसे लोग होते हैं जो कि गलत इस्तेमाल करते हैं अपने पावर का, और इसकी वजह से ओवरऑल पूरा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको यहां पर प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। लेकिन दूसरी तरफ मुझे गर्व है इस बात के लिए कि indian army ने प्रोफेशनलिज्म दिखाते हुए जैसे ही उनको ये लगा कि यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड़ी की गई है कैप्टन के द्वारा, उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन बैठाया गया और फाइनली यहां पर एक सही कार्रवाई करते हुए यहां पर पता चला है, पूरा जो इन्वेस्टिगेशन हुआ है कि उन्होंने गलत Encounter किया है, तीन सिविलियंस को मारा था पिछले साल, और ये बेसिकली किया गया था 20 लाख रुपए के लिए, जो कि भारत सरकार यहां पर प्रोवाइड करती है। यहां पर आप कई सारे न्यूज देख पाओगे, ये दो हफ्ते पहले का न्यूज है, Shopian fake encounter, charge sheet says army captain two aides planted weapons on civilian bodies. यहां पर आप देख सकते हो जो लेटेस्ट न्यूज आया है, army captain stage manage Jammu and Kashmir encounter for rupees twenty lakh. तो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि ये पूरा मामला है क्या, कब ये सारे इवेंट्स हुए थे, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ। एक प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन के तौर पर जो चीजें सामने आई हैं, अब ये इन्वेस्टिगेशन ध्यान रखिएगा दोस्तों, खुद मिलिट्री कोर्ट के द्वारा किया गया है, जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी होती है मिलिट्री, उनके द्वारा, प्लस जम्मू कश्मीर की पुलिस ने एक एसआईटी बैठाया था, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, दोनों के द्वारा मिलकर अपनी जो इन्वेस्टिगेशन की गई है उसमें यह चीज सामने आया है कि जो indian army में एक कैप्टन है, अब आपको ध्यान होगा कि अलग-अलग रैंक्स होते हैं मिलिट्री के अंदर, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो कि ये आपको कैप्टन दिख रहा होगा, उसके ऊपर का रैंक होता है मेजर, फिर लेफ्टिनेंट कर्नल, फिर कर्नल, और आगे चलकर यहां पर जनरल आप देख रहे हैं जो आर्मी चीफ होते हैं हमारे, और सबसे बड़ी उपाधि होती है फील्ड मार्शल की, जो कि बहुत कम लोगों को दिया गया है। तो ये रैंक्स होते हैं। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं कैप्टन की, इनका नाम है कैप्टन भूपेंद्र सिंह, जो कि 62 आरआर रेजिमेंट से थे। उन्होंने क्या किया कि दो सिविलियन के साथ मिलकर जम्मू कश्मीर के अंदर दो सिविलियन के साथ अपने अपने साथ कर लिया उनको इंफॉर्मर के तौर पर, और उनके साथ मिलकर पिछले साल 2020 में एट्थ ऑफ जुलाई को एक Encounter को स्टेज किया, एक Fake Encounter बनाने की कोशिश की, और यहां पर तीन डेली वेज लेबरर्स के, जो कि एप्पल ऑर्चर्ड में आपको पता होगा कि एप्पल के प्लांटेशन होती है जम्मू कश्मीर के अंदर, तो तीन डेली वेज लेबरर्स थे दोस्तों, उनकी हत्या कर दी जाती है। और ये बेसिकली किया गया, जैसा मैंने आपको बताया कि सरकार के द्वारा यहां पर, क्योंकि हमारे जो आर्मी जवान है वो बहुत ज्यादा रिस्क लेते हैं टेररिस्ट वगैरह को मारने के लिए, तो उनके लिए यहाँ पर 20 लाख रुपए ग्रांट करती है सरकार। कहीं ना कहीं इसको लेने के लिए, ये 20 लाख रुपए प्राप्त करने के लिए उन्होंने 3 लेबरर्स की हत्या कर दी। और यहां पर आप देख सकते हो कि जो दो सिविलियन के साथ मिलकर ये सारी चीजें की गई कैप्टन के द्वारा, तो यहां पर जो इन्फॉर्मर है उनका क्या नाम था, तबीश नजीर और बिलाल अहमद। इन दोनों के साथ मिलकर कैप्टन ने 3 लोगों की हत्या की है और यहां पर इन दोनों लोगों को कुछ हजार रुपए उनको दे दिया, मतलब कि इन दोनों ने मदद की कैप्टन की तो उनको भी यहां पर कुछ रुपए दे दिया। ये सारी चीजें जो charge sheet फाइल की गई हैं जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा, उनकी जो एसआईटी है उनके द्वारा, उसमें यह बताया गया है। तो थोड़ा सा और Encounter के बारे में हम जानते हैं दोस्तों। 18 जुलाई को क्या हुआ था कि यहां पर जो 3 लेबरर्स थे उनको अमशीपुरा, जो कि शोपियन डिस्ट्रिक्ट, यहां पर आप मैप देख सकते हो, ये आपका जम्मू कश्मीर यूटी है, आपको पता है इस समय, और यहां मिडिल में आप देखिए पिंक कलर का ये आपको दिख रहा होगा, ये शोपियन डिस्ट्रिक्ट है, यहीं पर आपको मिलेगा अमशीपुरा। तो यहां पर बेसिकली क्या हुआ था कि रजौरी, आप नीचे देख रहे हो ना, रजौरी डिस्ट्रिक्ट है, यहां से ये 3 लेबर जो हैं वो शोपियन यहां पर आए थे एज अ लेबरर काम करने एप्पल ऑर्चर्ड्स में, और यहां पर ये जो अमशीपुरा है शोपियन में, वहां पर उनकी हत्या कर दी जाती है। और जैसे ही हत्या होता है तो यहां पर ये सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो जाता है, क्योंकि जो फैमिलीज हैं यहां पर रजौरी के अंदर, उनका ये क्लेम था कि वो हमारे फैमिलीज थे, वो टेररिस्ट नहीं है, उनके द्वारा क्लेम किया जा रहा था, और इसीलिए यहां पर सोशल मीडिया में काफी चर्चा चल रही थी। तो जैसे ही इस तरह की चीजें खबरें आती हैं, इसको लेकर indian army ने क्या किया, एक इंटरनल प्रोब किया। सबसे पहले इंटरनली एक प्रोब करने की कोशिश की एटीन्थ ऑफ सितंबर को, और जब प्रोब किया गया तब यहां पर शुरुआती दौर पर जो एविडेंस थे वो सामने आए, और उसमें क्लियर तौर पर लग रहा था कि जो एफस्पा है, I am sure आपको पता होगा, जो armed forces special power act लगाया हुआ है वहां पर, इसके लिए यहां पर कुछ प्रोटेक्शंस दिया जाता है indian army को। तो कहीं ना कहीं यहां पर दिख रहा था प्रोब के अंदर कि जो कैप्टन है उन्होंने अपने पावर्स को एक्सीड किया है, और इसी को देखते हुए फाइनली यहां पर जो पुलिस है उन्होंने प्रॉपर डीएनए प्रोफाइलिंग की, क्योंकि फैमिलीज का कहना था कि आप प्रॉपर जो कार्रवाई करना चाहते हो आप कर लो। रजौरी के अंदर वो गए और यहां पर डीएनए प्रोफाइलिंग की, और इस प्रोफाइलिंग के अंदर फाइनली ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को यह क्लियर तौर पर सामने आ गया कि वो टेररिस्ट नहीं थे, वो एक रेसिडेंस थे रजौरी के अंदर। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई थी। और यहां पर तीन लोगों की कौन क्या नाम है उनका आप देख सकते हो, अबरार अहमद, इम्तियाज अहमद और मोहम्मद इबरार। इन तीन लोगों की यहां पर हत्या की जाती है। आप देख सकते हो 16 साल के हैं, 20 साल के हैं, 25 साल के हैं। तो इनकी हत्या की वजह से फाइनली यहां पर जो दो सिविलियंस ने मदद की थी, तबीश नजीर और बिलाल अहमद, उन दोनों को यहां पर जो पुलिस है वो गिरफ्तार कर लेती है। और इसके अलावा जो कैप्टन थे भूपेंद्र सिंह, उनको भी यहां पर डिटेन कर लिया जाता है आर्मी के द्वारा, क्योंकि वो कैप्टन थे इसलिए आर्मी ने उनको डिटेन कर लिया। तो फाइनली यहां पर स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई गई थी जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा। पुलिस ने यहां पर प्रॉपर तरीके से जो पूरा सीन है, क्राइम सीन है, उसको रिक्रिएट किया कि कहां पर मीटिंग्स हुई यहां पर, और ये जो मर्डर किया गया एग्जैक्टली कहां पर किया गया, ये सारी चीजें एसआईटी के द्वारा वापस से देखी गई और पता लगाने की कोशिश की गई। और यहां पर इन्वेस्टिगेशन के अंदर 49 विटनेसेस के रिकॉर्ड लिए गए। इसके अलावा यहां पर एक जो एक जो आपका जिसने मदद की थी, मैंने आपको बताया कैप्टन के साथ मिलकर दो सिविलियंस ने मदद की थी, उसमें से एक सिविलियन को यहां पर अप्रूवर बना दिया गया। अप्रूवर क्या होता है? बेसिकली सरकारी गवाह हम जिनको कहते हैं। तो अगर सपोज उस पर्सन को लाइफ सेंटेंस मिलना चाहिए तो अप्रूवर बन जाएगा, मतलब कि वो यहां पर एक तरह से कबूल कर रहा है अपनी गलती और बता रहा है कि हमने ऐसी ऐसी चीजें की थी, तो, तो हो सकता है कि उसको जो सजा है वो थोड़ी सी कम मिल जाए, लाइफ सेंटेंस की जगह हो सकता है पांच साल सात साल जितनी भी सजा मिलेगी। तो एक अप्रूवर बन गया कि हाँ हमने कबूल, मैं आ, मानता हूं इस चीज को कि ये गलत काम हुआ है। और यहां पर आप फाइनली देख सकते हो कि ये जितना भी charge sheet दर्ज किया गया है उसमें बताया गया कि shopian Encounter एक तरह से फेक था, स्टेज था, और यहां पर 20 लाख के रिवॉर्ड की वजह से जो कैप्टन है उन्होंने ये Fake Encounter किया है। और charge sheet के अंदर ये प्रॉपर चीजें आप देख सकते हो लिखी हुई है, एग्जैक्टली जो वर्ड्स हैं वो मैंने यहां पर डाला है। दैट इज जो कैप्टन है उन्होंने किसी भी प्रकार का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो होना चाहिए था उसको नहीं किया, गलत तरीके से जो इलीगल वेपन्स हैं वो उनके डेड बॉडीज के ऊपर रख दिए और यहां पर उनको हार्ड कोर टेररिस्ट डिक्लेयर करने की कोशिश की। अपने जो सीनियर्स हैं, कोलीग्स हैं, अपने फ्रेंड्स हैं, उनके साथ भी यहां पर कैप्टन ने गलत इंफॉर्मेशन शेयर किया और इन सारी चीजों की वजह से फाइनली यहां पर उनको गिरफ्तार किया हुआ है। और लेट्स सी कि नेक्स्ट क्या होता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यहां पर बताया जा रहा है कि कोर्ट मार्शल की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो कैप्टन के ऊपर चलाई जाएंगी और जो भी यहां पर चीजें सामने आएंगी तो I am sure आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। तो जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता रहा था कि जो भी ये घटना हुई है बहुत ज्यादा दुखदपूर्ण है। किसी भी एक छोटे एक दो पर्सन की वजह से जो पूरा ऑर्गेनाइजेशन है उसको बदनामी देखनी पड़ती है। लेकिन दूसरी तरफ जैसा मैंने आपको बोला कि मुझे गर्व है इस बात का कि ऐसा नहीं है कि हमारे indian army में कोई कुछ भी कर देगा और हम उसके ऊपर एक्शन नहीं लेंगे। तो डेफिनेटली यहां पर indian army ने सही कार्रवाई करते हुए एक्शन लेने का निर्णय लिया है। और जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर आपको बताना है कि कौन से देश में पीस टाइम के अंदर मिलिट्री कोर्ट नहीं होता है, आपको यह बताना है। पीस टाइम की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। जैसे आपको पता है जो कोर्ट मार्शल सिस्टम होता है, मिलिट्री कोर्ट्स वगैरह होते हैं, तो वो ज्यादातर आपको देश में देखने को मिलता है। लेकिन पीस टाइम में कई ऐसे देश हैं जो, जो इस तरह के मिलिट्री कोर्ट्स नहीं रखते हैं। सारी सजा जो नॉर्मल कोर्ट प्रोसीडिंग्स होती हैं सिविलियंस वाली, वहां पर की जाती हैं। तो किस देश की हम बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो? इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.